हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा बारह की भौतिक विज्ञान की। आज हम लोग एक नए टॉपिक की शुरुआत करने वाले प्यारे बच्चों। आज की टॉपिक है तरंग प्रकाशिकी, और तरंग प्रकाशिकी पूरे कक्षा बारह के फिजिक्स में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर माना जाता है प्यारे बच्चों। यहां से इस चैप्टर से काफी प्रश्न आपके पेपर में पूछे जाते हैं, लॉन्ग टाइप के भी प्रश्न बनते हैं प्यारे बच्चों यहां से, तो आप ध्यान देना। आपकी ये जो क्लासें हैं वो दो पार्ट में करके आने वाली है। आज फर्स्ट पार्ट में कुछ क्लासें आएंगी और कुछ पार्ट जो है सेकंड पार्ट में आएगा प्यारे बच्चों। तो आई, आ, मैं उम्मीद करता हूं कि आज की भी क्लासें और जो आपकी सेकंड पार्ट में आने वाली क्लासें हैं वो दोनों क्लासें आपको बहुत ही मदद करेंगी प्यारे बच्चों। और उम्मीद है कि आप लोग भी आपको जो है ये क्लास समझ में आएगा, और समझ में आएगा तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा प्यारे बच्चों। और चैनल पे नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं भाई। चैप्टर का नाम है तरंग प्रकाशिकी। तरंग प्रकाशिकी का मतलब होता है प्यारे बच्चों प्रकाश, प्रकाश के तरंग की प्रकृति का अध्ययन करना ही तरंग प्रकाशिकी कहलाता है। यानी हम कह सकते हैं, मैंने इससे पहले वाले ही वीडियो में बताया था कि प्रकाश की दो प्रकृति होती है, एक होती है आपका तरंग और एक होता है कण। तो कण, प्रकाश के जो कणात्मक प्रकृति की व्याख्या करने के लिए न्यूटन ने अपना सिद्धांत दिया था और प्रकाश के तरंग प्रकृति को व्याख्या करने के लिए हाइगेंस ने अपना सिद्धांत दिया था। यदि आपने पिछला वाला वीडियो देखा होगा तो आज की क्लास में आपको कहीं भी किसी भी प्रकार की समस्याएं नहीं आने वाली प्यारे बच्चों। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वीडियो जाके जरूर देखिएगा। तो आइए हम समझते हैं कि तरंग प्रकाशिकी में सबसे पहली घटना कौन सी होती है प्यारे बच्चों। तो तरंग प्रकाशिकी की सबसे पहली घटना होती है व्यतिकरण, और व्यतिकरण मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आइए हम समझते हैं व्यतिकरण क्या होता है। व्यतिकरण क्या होता है कि जब कोई दो प्रकाश तरंग, कोई भी दो प्रकाश तरंग और उनकी जो आवृत्ति होती है वो समान होती है और वो एक ही माध्यम में क्या होती है, चलती है। यानी प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, बाद में हम आवृत्ति की परिभाषा लिखेंगे, जब तक आपको नहीं समझ में आ जाएगा तब तक हम लोग आगे नहीं बढ़ेंगे। बात क्या है यहां, बात है व्यतिकरण की। किसकी बात है? व्यतिकरण समझना। आप तरंग प्रकाशिकी समझ गए होंगे कि प्रकाश के तरंग प्रकृति का अध्ययन करना ही तरंग प्रकाशिकी कहलाता है। प्रकाश की वह शाखा जिसके अंतर्गत तरंग प्रकृति का अध्ययन किया जाता है वो हमारी क्या कहलाती है, तरंग प्रकाशिकी कहलाती है। अब हम टॉपिक की चर्चा करेंगे, व्यतिकरण क्या होता है। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना, व्यतिकरण क्या होता है कि जब जब दो प्रकाश तरंग, क्या प्यारे बच्चों, दो प्रकाश तरंग जो होता है और उसकी जो आवृत्ति हो, जो दो प्रकाश तरंग और उसकी आवृत्ति क्या हो, एक समान आवृत्ति हो। अभी हम बता रहे हैं एक समान आवृत्ति का मतलब क्या होता है। जब दो प्रकाश तरंग आवृत्ति उनकी क्या होनी चाहिए, एक समान होना चाहिए और एक माध्यम में अध्यारोपित होते हैं। एक माध्यम में क्या होते हैं प्यारे बच्चों, अध्यारोपित होते हैं। क्या होते हैं, अध्यारोपित होते हैं। तो वहां दो घटना घटित होती है, वहां दो घटना घटित होने की संभावना होती है। वही दो घटना ही वहां क्या कहलाती है, व्यतिकरण कहलाता है। प्यारे बच्चों सबसे पहले आप ये एक लाइन क्लियर कीजिए, जब दो प्रकाश तरंगे एक समान आवृत्ति की हो और वो एक साथ अध्यारोपित होती हैं तो वहां दो घटनाएं घटित होती हैं। दो घटनाएं वो कौन कौन सी हैं प्यारे बच्चों, यहां ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली घटना होती है, मान लेते हैं प्यारे बच्चों कि ये सबसे पहला तरंग रहा होगा, ये आपका सबसे पहला तरंग रहा होगा जिसका आयाम, जिसका आयाम ए वन मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं प्यारे बच्चों, आयाम ए वन। ये प्लस वाला है और ये प्यारे बच्चों अगला जो हो जाएगा वो माइनस ए वन हो जाएगा। ये हो गए। अब आयाम आप समझ रहे होंगे कि मध्यमान स्थिति से अधिकतम विस्थापन ही क्या कहलाता, आयाम। मध्यमान स्थिति से अधिकतम विस्थापन क्या कहलाता, आयाम कहलाता। अब ध्यान से देखिए, ये एक हो गया। ये अब अगला जो है, अगला क्या कर लेते हैं कि जो दूसरा तरंग है वो दूसरा तरंग आपका ये है, दूसरा तरंग ये है, ठीक, जिसका आयाम क्या मान लेते हैं, इसका आयाम ए टू मान लेते हैं, इसका आयाम क्या मान लेते हैं, ए टू। अब ध्यान से देखिए, अब आपको यहां ये आपकी पहली घटना हो रही है, ठीक, ये आपकी पहली घटना है और आपकी ये दूसरी घटना क्या हो सकती है वो आप देखिए जरा सा। एक तरंग हम लोगों ने ये बनाया जिसका आयाम ए वन बनाए थे अभी तक, ठीक, और ये आपका क्या हो जाएगा, माइनस ए वन हो जाएगा, ठीक। अगले वाले में ये दूसरा तरंग हम लोगों ने हमने बनाया और जिसकी ऐसे कर दिए, ठीक। अब ध्यान से देखिए तो इसका आयाम क्या हो जाएगा, ए वन हो जाएगा माइनस, और इसका आयाम क्या हो जाएगा, प्लस ए वन। जो ऊपर है वो प्लस होता है, जो नीचे होता है वो क्या होता है, माइनस होता है। अब ध्यान से देखिए, दोनों वो दोनों घटनाएं कौन सी होने वाली उसको मैं बताने वाला हूं। जब दो प्रकाश तरंगे एक समान आवृत्ति, एक समान आवृत्ति का मतलब होता है प्यारे बच्चों कि यहां से लेके यहां से लेके यहां तक की जो दूरी है वो यहां से लेके यहां तक की दूरी देखिए सभी जगह क्या है, पूर्ण रूप से समान है। इसीलिए कहा जा रहा है कि जब दो प्रकाश तरंगे एक समान आवृत्ति की अध्यारोपित होती है, अध्यारोपित का मतलब होता है प्यारे बच्चों मिलती हैं ना, एक माध्यम में संचरित होती हैं, तो वहां पर दो घटनाएं घटित होती हैं। एक पहली घटना यह होती है कि दोनों की परिणामी तीव्रता, दोनों की परिणामी तीव्रता कहीं पर अधिक हो जाता है और कहीं पर क्या हो जाता है प्यारे बच्चों, कम हो जाता है। इसी घटना को हम क्या कहते हैं, व्यतिकरण कहते हैं। अब देखिए कैसे, जब दो प्रकाश तरंगे, एक प्रकाश, ये प्रकाश तरंग पहला है और एक प्रकाश तरंग ये है, इनकी आवृत्ति समान है, इनकी भी आवृत्ति क्या है, समान है। जो आवृत्ति इसकी है वही आवृत्ति इसकी है। जब ये दोनों एक दूसरे से क्या होंगे, अध्यारोपित होंगे, यानी ये दोनों एक दूसरे से मिलेंगे, तो जो इनका परिणामी आएगा प्यारे बच्चों वो क्या आएगा निकलकर, वो ध्यान से देखिए। तो इनका जो परिणामी आएगा प्यारे बच्चों, जैसे मैंने कहा कि अगर A1 का मान पांच रहा होता और A2 का मान आठ रहा होता तो बताओ आठ और पांच दोनों जुड़ जाते, क्योंकि ये प्लस वाले प्लस में जुड़ते और प्यारे बच्चों जो माइनस वाला है वो माइनस में जुड़ जाता। जैसे अगर ये माइनस पांच रहा होता, ये माइनस पांच रहा होता और ये माइनस आठ रहा होता, तो आप बताओ जब दोनों देखिए यहां आठ पांच क्या हो जाते, तेरह हो जाते, और यहां पांच आठ क्या हो जाते, माइनस तेरह हो जाते। तो जब इस प्रकार की घटना होती है, जब इस प्रकार की घटना होती है तो परिणामी तीव्रता क्या हो जाती है, पहले की तुलना में क्या हो जाती है प्यारे बच्चों, बढ़ जाती है। परिणामी तीव्रता क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। परंतु उसके जो नीचे वाली घटना है वो आप देखिए, यदि मैंने आपसे कहा कि ये चार रहा होता तो प्यारे बच्चों और ये आपका माइनस चार रहा होता तो ये भी आपका क्या होता, जैसे मैंने कहा कि अगर ये आपका क्या रहा होता प्यारे बच्चों, ये भी आपका मान लेते हैं एक समय के लिए इमेजिन कर लेते हैं कि ये माइनस पांच रहा होता तो प्यारे बच्चों अगला क्या हो जाता, पांच हो जाता। परिणामी अलग अलग है परंतु उनकी आवृत्ति क्या है, समान है। तो अब आप देखिए जब इनको आप इनसे प्लस करेंगे तो बताओ ये प्लस और ये आपका माइनस, तो पांच में से चार घटाओगे माइनस एक आ जाएंगे प्यारे बच्चों। तो बताओ यहां परिणामी आपकी क्या हो रही है, घट रही है, यहां पर परिणामी आपकी घट रही है और यहां पर परिणामी आपकी क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो इन्हीं दो घटनाओं को ही हम क्या कहते हैं, व्यतिकरण कहते हैं। प्यारे बच्चों एक बार मैं आपको पहले इनका रिजल्टेंट दिखा देता हूं, अर्थात इसका परिणामी क्या आती वो आप देख लो, तब हम आगे बात करेंगे। तो इनकी परिणामी आठ पांच तेरह बढ़ गया, मतलब प्यारे बच्चों चित्र के माध्यम से हम समझना चाहें तो ये ये दोनों प्लस होके इनकी जो ऊपर का आयाम होता है वो लंबा हो जाता है, वो कुछ इस प्रकार हो जाता है प्यारे बच्चों, और नीचे का भी जो आयाम होता है वो भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। ये दोनों मिलके आयाम बढ़ गए, ये दोनों मिलके नीचे के आयाम बढ़ गए। तो यहां परिणामी तीव्रता क्या हो गई, ज्यादा हो गई प्यारे बच्चों, क्योंकि ये दोनों आपस में क्या हो गए, जुड़ गए, और ये दोनों का जो परिणामी है, इन दोनों का परिणामी आपस में घट रहा था, इसलिए यहां तीव्रता क्या हो जाती है, कम हो जाती है। और इसका जो रिजल्टेंट आता है प्यारे बच्चों, उनका आयाम ये और कम आता है प्यारे बच्चों। तो ये परिणामी तीव्रता इनकी तुलना में क्या हो जाती है, कम हो जाती है। यहां यहां जो परिणामी तीव्रता आती है वो A1 one minus A two के बराबर होता है और यहां परिणामी तीव्रता जो होती है वो A1 one plus A two के क्या होता है, बराबर होता है। जो परिणामी तीव्रता होता है प्यारे बच्चों, यहाँ A1 plus A two होता है और यहाँ जो परिणामी तीव्रता होता है वो A1 minus क्या होता है, A2 होता है। आप इतनी बात जरूर क्लियर कीजिएगा कि परिणामी तीव्रता और ये परिणामी तीव्रता, यानी अब हम चल रहे हैं व्यतिकरण की परिभाषा बिल्कुल आसान भाषा में समझने के लिए। जब दो प्रकाश तरंगे, जब दो प्रकाश तरंगे एक समान आवृत्ति की एक माध्यम में चलती हैं, एक माध्यम में संचरित होती हैं, तो अध्यारोपण के कारण, अध्यारोपण का मतलब होता है प्यारे बच्चों दोनों प्रकाश तरंगों के मिलने के कारण कहीं पर तीव्रता अधिक हो जाती है और कहीं पर तीव्रता कम हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। जहां पर तीव्रता अधिक होता है उसे हम संपोषी व्यतिकरण कहते हैं और जहां पर तीव्रता कम होता है उसे हम विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। जहां पर प्रकाश की परिणामी तीव्रता अधिक हो जाती है वहां संपोषी व्यतिकरण होता है और जहां पर प्रकाश की परिणामी तीव्रता कम हो जाती है वहां पर विनाशी व्यतिकरण होता है। बताइए प्यारे बच्चों, क्या इतनी बात आपको समझ में आई है? क्या इतनी बात आपकी क्लियर हो गई? अब परिणामी तीव्रता कैसे ज्यादा होता है वो आपने यहां पर ग्राफ के माध्यम से समझ लिया है अभी। तो उम्मीद है कि आपको प्रकाश के व्यतिकरण की परिभाषा जरूर समझ में आ गया होगा। साथ साथ में आपको संपोषी व्यतिकरण और विनाशी व्यतिकरण का भी परिभाषा आपको जरूर समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। तो आप अगर उन सब की परिभाषा जानना चाहते हैं तो एक बार मैं बोल दे रहा हूं, या तो गाइस आपको स्क्रीन पे लिख के दिखाई पड़ रहा होगा, आप वहां से नोट कर सकते हैं। तो चलिए हम बोल भी दे रहे हैं, आप वहां से भी लिख सकते हैं। मैंने क्या बताया व्यतिकरण का, कि जब दो प्रकाश तरंगे एक ही आवृत्ति की एक माध्यम में संचरित होती हैं तो अध्यारोपण के कारण, अध्यारोपण के कारण कहीं पर प्रकाश की तीव्रताएं अधिक हो जाती हैं और कहीं पर प्रकाश की तीव्रताएं कम हो जाती हैं। एक बार मैं स्वयं से रिपीट कर रहा हूं, जब दो तरंगे एक दो तरंगे एक ही आवृत्ति की एक ही आवृत्ति की एक माध्यम में चलती हैं तो अध्यारोपण के कारण कहीं पर तीव्रता ज्यादा हो जाती है और कहीं पर परिणामी तीव्रता न्यूनतम हो जाती है। तो इस घटना को प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। जहां पर परिणामी तीव्रता अधिक होती है उसे हम संपोषी व्यतिकरण कहते हैं और जहां पर परिणामी तीव्रता कम होती है उसे हम विनाशी व्यतिकरण कहते हैं। प्यारे बच्चों, आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बातें करेंगे दो तरंगों के लिए परिणामी तीव्रता का व्यंजक, बिल्कुल आसान भाषा में।
तो गाइस हमारी नेक्स्ट टॉपिक है दो तरंगों के व्यतिकरण में परिणामी तीव्रता का व्यंजक। यानी जब दो तरंगे एक माध्यम में संचरित होती हैं तो कहीं पर तीव्रता ज्यादा होता है और कहीं पर तीव्रता कम होता है। तो परिणामी तीव्रता के लिए जो गणितीय व्यंजक आता है उसके लिए हम लोग चल रहे हैं फार्मूला प्राप्त करने प्यारे बच्चों। तो इसकी डेरिवेशन बहुत ही सरल है, बहुत ही सस्ता भी है प्यारे बच्चों। तो चलिए आइए हम समझते हैं। मान लेते हैं कि माना दो तरंगे हैं, माना दो तरंगे और जिनकी आवृत्ति क्या है, समान है। माना समान आवृत्ति की दो तरंगे, समान आवृत्ति की दो तरंगे, दो तरंगे एक माध्यम में संचरित होती है, एक ही माध्यम में संचरित हो रही है, एक ही माध्यम में संचरित हो रही है, संचरित हो रही है, जिनके आयाम, जिनके आयाम क्रमशः A1 व A2 हैं। अभी जैसे हम लोगों ने पिछले वाले टॉपिक में बनाया था चित्र, A1 व क्या है, A2 है ना, तथा इनके जो समीकरण है, तथा इनके विस्थापन का समीकरण, तथा इनके विस्थापन का समीकरण, विस्थापन का समीकरण। चलिए इतना लिखने के बाद पहले इनके विस्थापन का समीकरण, पहले तरंग के विस्थापन का समीकरण नाम दे देते हैं y1 बराबर होता है a1 sine omega t. अब जो दूसरा होगा ये आप समीकरण नंबर एक बना सकते हैं, और जो दूसरा है उसका नाम देते हैं y2, उनका आयाम a2 था और साइन ओमेगा टी, और अंतर दोनों में क्या है, फाई का, तो ओमेगा टी प्लस क्या हो जाएगा, फाई। समीकरण नंबर क्या बना लिए, दो बना लिए। क्या इतनी दिक्कत किसी को अभी तक कोई समस्या? अब आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा कि sir ji A one sine omega T या A two sine omega T plus phi कहां से पा गए ना, यही आपके मन में प्रश्न उठ रहा होगा प्यारे बच्चों। तो बिल्कुल इसका जवाब आप ये ध्यान दीजिए, कि जो ये आपकी तरंगे हैं वो तरंगे कुछ इस प्रकार चल रही हैं। तो एक का आयाम आपने क्या मान लिया, ए वन मान लिया। एक का आयाम आपने क्या मान लिया, ए वन मान लिया। तो ये जो ग्राफ है प्यारे बच्चों, ये जो ग्राफ है वो ग्राफ किसको सदैव व्यक्त करता है, साइन को। कास वाला ये ग्राफ नहीं है, यानी जो आपकी प्रकाशिक तरंगे हैं वो साइन वाले ग्राफ में चल रहा है प्यारे बच्चों। और ये गणित वाले सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए, बायोलॉजी वाले बच्चे नहीं जानते। ये जो ग्राफ है वो साइन को व्यक्त करता है, तो हम लोग इसीलिए जो समीकरण लिखते हैं वो साइन के पदों में लिखते हैं। अब इसका जो समीकरण होता है वो होता है y बराबर a साइन थीटा होता है, जहां a क्या होता है, अधिकतम विस्थापन होता है, साइन इस ग्राफ के लिए लगता है प्यारे बच्चों, और जो थीटा होता है वो वहां पर कलांतर होता है, किसी क्षण स्थिति व्यक्त करता है। तो प्यारे बच्चों उसी प्रकार A one sine omega T हो गया, और जो दूसरा था वो फाई कलांतर इससे क्या है, आगे है, इसलिए A two sine omega T plus phi हो गए। अब ये दोनों तरंगे जब एक ही माध्यम में संचरित होंगी, जब ये दोनों तरंगे एक ही माध्यम में संचरित होंगी तो अध्यारोपण के कारण ये दोनों अध्यारोपण, अध्यारोपण मतलब प्यारे बच्चों दोनों एक दूसरे से जब मिलेंगी तो परिणामी तीव्रता कहीं पर ज्यादा होगी, कहीं पर कम होगी। तो वही हम लोग ज्ञात करने चल रहे हैं कि परिणामी तीव्रता का व्यंजक क्या होगा। अध्यारोपण के सिद्धांत से, अध्यारोपण का सिद्धांत क्या कहता है प्यारे बच्चों, जो y है, जो y है वो किसके बराबर होता है, y1 प्लस वाई टू के। अध्यारोपण का सिद्धांत कहता है कि किसी भी माध्यम में चलने वाली जो तरंगों की परिणामी तीव्रता होती है उन तरंगों के अलग-अलग योगों के क्या होता है, बराबर होता है, अलग-अलग योगों के योग के बराबर होता है। तो y1 का मान रख देते हैं दोस्तों, तो y1 का मान कितना है प्यारे बच्चों, देखिए a1 sine omega t plus y two, y two का मान कितना है, a two sine omega t plus phi, ये हो गए y one Y to का मान। अब आप देखिए प्यारे बच्चों, यहां से साइन ए प्लस बी का फार्मूला हम लगाकर इसको एक्सपेंड कर देते हैं, प्रसार कर देते हैं। तो आइए साइन ए प्लस बी का फार्मूला हम लोग लगाते हैं प्यारे बच्चों, देखते हैं कि साइन ए प्लस बी का फार्मूला क्या कहता है। तो ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, जो साइन ए प्लस बी का फार्मूला होता है वो क्या कहता है कि साइन ए प्लस बी बराबर होता है sine A into cos B plus cos A into sine B. ये है साइन ए प्लस बी का फार्मूला। अब इस फार्मूले से हम इसको एक्सपेंड करने वाले हैं, ध्यान से देखना क्या आ जाएगा, y equal to A one sine omega T ना प्लस साइन ए, तो प्यारे बच्चों ए के स्थान पे आपका यहाँ ओमेगा टी है और बी के स्थान पे क्या है, फाई है, इस बात को ध्यान देना ना। तो क्या हो जाएगा साइन ए, तो ए टू तो गुना में है, ए टू आपका रहेगा ही, sine A into cos B, तो साइन ए यानी साइन ओमेगा टी हो जाएगा ना, फिर कॉस बी इंटू क्या हो जाएगा, बी के स्थान पे क्या है, फाई है, प्लस प्लस क्या है, कॉस ए, ध्यान देना परंतु ए टू का गुणा सब में होगा तो ए टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा, कॉस ए, ए के स्थान पे कितना है, ओमेगा टी है, तो cos omega T plus sine B, B के स्थान पे कितना है, फाई है, तो साइन फाई हो गए। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? कुछ भी नहीं किया गया था, केवल साइन ए प्लस बी के फार्मूले से प्रसार कर दिया गया। ए टू का गुना इस भाग में भी, ए टू का गुना इस भाग में भी किया गया, बस। अब अगर आप देख पा रहे होंगे तो sine omega T, sine omega T दोनों में कॉमन है, तो हम क्या करते हैं, साइन ओमेगा टी कॉमन ले लेते हैं। क्या प्यारे बच्चों, यहां से देखिए साइन ओमेगा टी कॉमन है, जैसे ही साइन ओमेगा टी कॉमन लोगे तो एक इस पक्ष में ए वन बचेगा और यहां पर ए टू बचेगा, ये बाहर हो चुका है, इंटू क्या बचा है, कॉस फाई ना, प्लस उधर क्या बचा है प्यारे बच्चों, A two cos omega T into होना चाहिए यहाँ, प्लस नहीं, ठीक, तो इंटू क्या है प्यारे बच्चों, साइन फाई हो गया, ठीक। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई? अब अब हम यहां से कुछ चीजें मानना स्टार्ट करेंगे। माना माना प्यारे बच्चों जो A one plus A two cos phi है, A one plus A two cos phi है, ये ए कॉस थीटा के बराबर है, ये याद रखना होगा प्यारे बच्चों ध्यान से। तो मैं मानता हूं, माना A one plus A two cos phi बराबर ए कॉस थीटा, ये समीकरण नंबर तीन नाम दे देते हैं प्यारे बच्चों, ठीक। और साथ में और ध्यान देख देना प्यारे बच्चों, अब अगला जो ए टू साइन फाई है, ए टू साइन फाई, तो अगला ए टू साइन फाई बराबर ए साइन थीटा मान लेते हैं, समीकरण नंबर चार। ठीक, क्या इतनी बात क्लियर हुई? इतनी बात आप क्लियर किए। A one A two cos phi को ए कॉस थीटा नाम दिए और ए टू साइन फाई को हमने ए साइन थीटा नाम दिया। अब हम इस वाले समीकरण को इसके मदद से लिख देते हैं, तो क्या मिलेगा लास्ट, लास्ट वाला रिजल्ट, चलिए ध्यान से देखिएगा। ठीक, अब लास्ट वाला रिजल्ट क्या आएगा, यहां इतने के स्थान पे एक कॉस थीटा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा y इक्वल टू क्या मिलेगा, साइन ओमेगा टी ना, फिर आगे क्या है प्यारे बच्चों, इतने के स्थान पे हम ए कॉस थीटा रख रहे हैं, तो इंटू क्या हो जाएगा ए कॉस थीटा प्लस ना, अब plus A two sine phi के स्थान पे हम लोगों ने ए साइन थीटा रखा है, तो ए साइन थीटा इंटू क्या बच जाएगा कॉस ओमेगा टी, तो कॉस ओमेगा टी इंटू क्या आ जाएगा ए साइन थीटा। क्या इतनी बात आपको क्लियर हो रही होगी प्यारे बच्चों? अब आपको करना क्या, कुछ भी नहीं करना था, केवल जहां ये सारा चीज आया था इसके स्थान पे ए कॉस थीटा और ये भाई साहब जो ऐसे थे इनके स्थान पे ए साइन थीटा रखना है बस, और कुछ भी नहीं है। ध्यान से समझिएगा बस, तो आपको वो वाला समीकरण मिल जाएगा। अब आइए हम उस समीकरण पे ध्यान देते हैं कि अगर हम इसको इस रूप में लिख सकते हैं तो इसको हम इस रूप में भी लिख सकते हैं। तो मिलाइए इस फार्मूले से, साइन ए, तो साइन ए, ए के स्थान पे ओमेगा टी है, साइन ए ना, फिर into cos B, cos B, तो प्यारे बच्चों ये बी के स्थान पे क्या है, थीटा है। अब ये जो ए है, एक मिनट एक मिनट प्यारे बच्चों थोड़ा सा और टाइम दीजिए बस, अभी ए का कहानी भी खत्म कर दी। ए देखिए दोनों में कॉमन है, ए दोनों में क्या है, कॉमन है, तो कॉमन ले लो, y इक्वल टू आ जाएगा ए, आ जाएगा साइन ओमेगा टी इंटू क्या हो जाएगा कॉस थीटा प्लस क्या इधर आ जाएगा cos omega t into sine theta. ठीक, अब खत्म एक ही कहानी। अब आप ध्यान से देखना, साइन ए, ए के स्थान पे क्या है, ओमेगा टी है, साइन ए के स्थान पे क्या है, ओमेगा टी है, ए के स्थान पे ओमेगा टी, बी के स्थान पे थीटा, फिर ए के स्थान पे ओमेगा टी और बी के स्थान पे थीटा। तो फार्मूला क्या बन रहा है दोस्तों, sine A into cos B in plus cos A into sine B. तो ए के स्थान पे ओमेगा टी है और बी के स्थान पे थीटा है, तो साइन ए प्लस बी हम इसे लिख सकते हैं, क्योंकि साइन ए प्लस बी बराबर ये वाला फार्मूला होता है और इसी फार्मूले से सेम टू सेम डिट्टो मिल रहा है, देख लीजिए। तो उसे हम क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना। लास्ट वाला जो फार्मूला आएगा y इक्वल टू ए तो आएगा ही आएगा, साथ में साइन ए प्लस बी हो रहा है फार्मूला ना, इतना साइन ए प्लस बी, तो साइन ए के स्थान पे ओमेगा टी है और बी के स्थान पे क्या है, थीटा है। तो जो रिजल्टेंट वाला परिणामी तीव्रता का व्यंजक प्राप्त हुआ वो प्यारे बच्चों ये था परिणामी तीव्रता का व्यंजक। परिणामी तीव्रता का आप लोगों ने व्यंजक क्या निकाला, y equal to A sine omega t plus theta. Theta कलांतर है प्यारे बच्चों और ए क्या है, आयामों की परिणामी तीव्रता है। जहां कैपिटल ए क्या है, आयामों की परिणामी तीव्रता है, और थीटा क्या है प्यारे बच्चों, कलांतर है। तो गाइज जो ये आपने समीकरण प्राप्त किया, ये समीकरण परिणामी तरंग की तीव्रता है। अब हम जो ज्ञात करने वाले हैं वो हम ज्ञात करेंगे जो ये कैपिटल ए आया है इसकी वैल्यू क्या होगी, अर्थात आयामों की परिणामी तीव्रता या परिणामी आयाम निकालने चल रहे हैं। तो जो समीकरण तीन और चार है, इन्हीं तीनों चारों का क्या करते हैं प्यारे बच्चों, वर्ग करके जोड़ देते हैं। तो ध्यान से देखना, तो जो समीकरण तीन व चार का वर्ग करके वर्ग करके जोड़ने पर, क्या करने पर प्यारे बच्चों, जोड़ने पर। तो ध्यान से देखना, समीकरण तीन का वर्ग करेंगे तो इधर क्या आ जाएगा, इनका वर्ग हो जाएगा, क्या होगा प्यारे बच्चों, A one plus A two cos phi का होल स्क्वायर प्लस, जोड़ रहे हैं, ये वाला पक्ष का वर्ग कर लिया, अगले वाले पक्ष का वर्ग कर रहे हैं, तो क्या आ जाएगा, ए टू साइन फाई का वर्ग हो गया बराबर। अगला, अब लेफ्ट हैंड साइड जोड़ लिए, आर एच एस जोड़ना है, तो इसका वर्ग करेंगे प्यारे बच्चों, तो ए कॉस थीटा का वर्ग हो जाएगा प्लस अगला कौन है, ए साइन थीटा, तो ए साइन थीटा का वर्ग हो जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर हुई? वर्ग करके हम लोगों ने केवल जोड़ा है। अब देखिए ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square plus two A B पे इसका हम प्रसार कर देंगे, तो इसको प्रसार करेंगे तो आएगा ए वन का स्क्वायर, इसको करेंगे तो ए टू का square into cos square phi plus two A B, A के स्थान पे ए वन और बी के स्थान पे ए टू कॉस फाई।
प्लस ये देखिए इसका वर्ग करेंगे तो ये अकेला पद है तो ये आ जाएगा ए टू का स्क्वायर फिर साइन स्क्वायर फाई बराबर के ये वाला टर्म, तो बराबर की वाला टर्म क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ए कॉस स्क्वायर थीटा और उधर क्या आ जाएगा plus A square sine square theta, इधर स्क्वायर आएगा, ठीक। अब ध्यान से देखना, अब आप लोगों को दिक्कतें ना आए प्यारे बच्चों, इसलिए मैं इससे ये लगा रहा हूं कि आपकी ये ये लाइन थी उसके बाद ये लाइन है, ठीक। अब जो हमारी अगली लाइन होगी प्यारे बच्चों वो क्या होगी, ध्यान से देखिए। अब आप यहां से देखिए, इसको हम इसके पास लेके जा रहे हैं और इनको इधर ला रहे हैं, तो क्या आ जाएगा ए वन का वर्ग ना प्लस क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों A two square cos square phi. या थोड़ा सा अगर आप लोग ओवर स्मार्ट बनिए और ध्यान देखिए, ध्यान से देखिए, केवल इनमें और इनमें ए टू स्क्वायर कॉमन है तो ए टू स्क्वायर कॉमन लेते हैं, तो यहां बचेगा कॉस स्क्वायर फाई और प्लस वहां क्या बचेगा साइन स्क्वायर फाई, और क्या बचा plus two A one A two cos phi, ठीक, ये हो गया बराबर। इन दोनों में क्या कॉमन है, ए स्क्वायर कॉमन है, तो क्या बचा cos square theta plus sine square theta. अब ऐसे प्यारे बच्चों बहुत सारी चीजें हैं जिसका मान एक होने वाला है। ध्यान से देखो प्यारे बच्चों, इतना जो टोटल वाले जो चीज है इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी। और इधर देख लो ध्यान से, इसकी जो वैल्यू हो जाएगी ये भी क्या हो जाएगी, एक हो जाएगी ना। तो जब एक हो जाएंगे तो अब क्या मिलेगा, तो एक का गुणा इसमें करोगे कोई मतलब नहीं निकलेगा, तो ए वन का स्क्वायर प्लस क्या आएगा ए टू का वर्ग plus two A one A two into cos phi बराबर इधर क्या बचा ए स्क्वायर बचा, ठीक। अब इधर से स्क्वायर हटाओगे तो इधर क्या लग जाएगा करड़ी, तो हम उसको इधर लिख रहे हैं प्यारे बच्चों और अंडर रूट लगा रहे हैं, क्या आ जाएगा ए वन का वर्ग ए टू का वर्ग plus two A one A two into क्या आ जाएगा कॉस फाई। तो ये प्यारे बच्चों परिणामी आयाम का व्यंजक आया, किसका आया, आयामों का परिणामी, जो कैपिटल ए यहां पर आया था उसका व्यंजक ये प्राप्त हुआ। तो प्यारे बच्चों हम यहां से ये कह सकते हैं कि जो परिणामी आयाम है वो तरंगों के आयामों के आयामों पर और साथ साथ में कलांतर पर निर्भर करता, अर्थात फाई पे निर्भर करता है। यानी परिणामी आयाम तरंगों और साथ साथ में कलांतर पर निर्भर करता है। इस प्रकार आपने आयाम निकाल लिया। अगर यहीं पर आपको ये जो थीटा है, अगर ये थीटा की वैल्यू निकालनी है तो भी हम आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। कैसे, जो ये समीकरण चार है, चार समीकरण जो चार है उसी में हम क्या करते हैं, तीन से भाग दे देते हैं प्यारे बच्चों।
तो वो सब ज्ञात करने के लिए सबसे पहले आप चाहो तो आप इसका फर्स्ट जो ये पार्ट, ये वाला पार्ट है, आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। फिर हम बातें करेंगे आगे की कुछ इंपॉर्टेंट चीजों की। अभी बहुत सारी चीजें हैं जो कि आपके आगे वाले जो यंग के प्रयोग आने वाले हैं उन डेरिवेशन में वो बहुत ही लाभदायक होंगे प्यारे बच्चों। तो आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा, फिर हम बातें करते हैं आपकी आगे की टॉपिक की। अब आप देखिए जो ये समीकरण चार है और समीकरण तीन है, तो समीकरण चार में तीन से भाग देने पर तो लिखेंगे समीकरण चार बटे समीकरण तीन से। तो समीकरण चार क्या है प्यारे बच्चों, यही है ए टू साइन फाई है, फिर बराबर क्या है ए साइन थीटा है। अगला क्या है प्यारे बच्चों, बटे क्या है A one plus A two cos phi है, बटे क्या है ए कॉस थीटा है। ठीक, ए से ए कैंसिल हो जाएगा और साइन थीटा बटे कॉस थीटा को प्यारे बच्चों हम क्या लिखते हैं टेन थीटा ना। तो क्या मिल जाएगा ए टू साइन फाई पूरे के बटे क्या आ जाएगा A one plus A two cos phi. ठीक, उधर आ गया भाई टेन थीटा। अगर आपको थीटा निकालना तो टेन को इधर कर दीजिएगा, तो टेन इधर आएगा तो टेन इनवर्स हो जाएगा, क्या हो जाएगा ए टू साइन फाई बटे A one plus A two cos phi बराबर क्या मिल गया प्यारे बच्चों थीटा। तो थीटा की भी वैल्यू आपकी आ गई, ये लीजिए थीटा की भी वैल्यू आप लोगों ने प्राप्त कर लिया प्यारे बच्चों। इस प्रकार हम लोगों ने पहले आयाम निकाला, विस्थापन का समीकरण निकाला, फिर साथ में हम लोगों ने थीटा निकाल लिया प्यारे बच्चों। अब कुछ ऐसी चीजें होती हैं जो कि हम लोग जानते हैं, वो अब सारी चीजें आपके एक्स्ट्रा पॉइंट में जाएंगी, ध्यान से देखिएगा। अब सबसे पहली चीजें एक्स्ट्रा क्या आती हैं, हम जानते हैं प्यारे बच्चों, क्या जानते हैं, हम जानते हैं कि जो प्रकाश की तीव्रता होती है, जो प्रकाश की तीव्रता होती है आई, जो प्रकाश की तीव्रता आई होती है वो आयाम के वर्ग के समानुपाती होता है, मतलब आई प्रोपोर्शनल ए स्क्वायर। प्रकाश की तीव्रता आई प्रकाश के आयाम के वर्ग के अनुक्रमानुपाती होता है, अर्थात जिस प्रकाश का आयाम, जिस प्रकाश तरंगों का आयाम जितना ज्यादा रहेगा उतना ही प्रकाश की तीव्रता भी अधिक रहेगी। तो ध्यान से देखना, अगर मैं इस प्रोपोर्शनल को हटाऊं और एक नियतांक लगा लूं प्यारे बच्चों, और जहां के का, अब ध्यान से देखिए, तो I equal to क्या आ गया के ए स्क्वायर। ठीक, अगर मैं आपसे कहूं ए स्क्वायर का मान रख दूं तो अभी आपने ए स्क्वायर का मान यहां से निकाला था, पिछले अभी जाइए थोड़ी देर पहले, तो हम लोगों ने किसका मान निकाला था, ए स्क्वायर का। क्या निकाला था प्यारे बच्चों, अगर आप ध्यान दिए होंगे तो ए वन का वर्ग प्लस ए टू का वर्ग ना, प्लस क्या था two A one A two cos phi, यही था। अब आप ए स्क्वायर का मान ये था। अब के का गुणा कर दें तो के ए वन का वर्ग प्लस क्या आ जाएगा के ए टू का वर्ग ना, प्लस फिर के का गुणा कर देंगे तो two K A one A two cos phi. ठीक, अब ध्यान से देखिए, अगर मैं आपसे कहूं जो ये के ए स्क्वायर है वो आई के बराबर, तो यहाँ के ए वन है तो यहाँ क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, I one का वर्ग हो जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा आई टू का वर्ग हो जाएगा। बोलिए बिल्कुल होगा। देखिए क्यों, क्योंकि प्यारे बच्चों के ए वन का के ए स्क्वायर जो है आई के बराबर है, तो K A one square I one square के बराबर हो जाएगा। ये आई, सॉरी एक मिनट प्यारे बच्चों, ये आपका I one होगा, ओनली I one होगा, और ये आपका ओनली I to होगा इस वाले फार्मूले की मदद से। ठीक, देखो जैसे अगर यहाँ ए वन होता तो यहाँ वन होता, यहाँ टू होता तो यहाँ भी टू होता, तो वही सेम प्रोसेस हम नीचे भी कर रहे हैं। चलिए अब यहाँ से आगे देखिए, इतनी बात क्लियर हो रही है। अब आगे ये ये जो है प्यारे बच्चों ये स्क्वायर के रूप में नहीं है, तो जब स्क्वायर के रूप में नहीं है तो ये अंडर रूट में आ जाएगा। क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, अंडर रूट में आपका क्या आ जाएगा, यहां से वहां से मिलाकर हो जाएगा I one और आई टू, फिर क्या आ जाएगा कॉस फाई। तो इस प्रकार जो परिणामी तीव्रता का व्यंजक आएगा वो परिणामी तीव्रता का व्यंजक ये हो जाएगा, I equal to क्या हो जाएगा I one I one plus I two plus two under root I one I two क्या हो जाएगा कॉस फाई। तो हम लोगों ने जो प्रकाश की तीव्रता थी उसके लिए भी व्यंजक प्राप्त कर लिए। किसके लिए, प्रकाश की तीव्रता के लिए भी व्यंजक प्राप्त कर लिए। अब हम बात करेंगे संपोषी व्यतिकरण के लिए प्रकाश की तीव्रता और विनाशी व्यतिकरण के लिए प्रकाश की तीव्रता। फिर उसके बाद हम लोगों की सेशन समाप्त हो जाएगा प्यारे बच्चों। तो प्यारे बच्चों यहां पर सबसे पहला है संपोषी, क्या, संपोषी व्यतिकरण के। अब हम बात किसकी करने वाले हैं, संपोषी व्यतिकरण के लिए प्रकाश की तीव्रता क्या होनी चाहिए। तो बात करें प्यारे बच्चों, जो संपोषी व्यतिकरण होता है उसके लिए प्रकाश की तीव्रता अधिकतम होनी चाहिए। संपोषी व्यतिकरण के लिए मैंने शुरू में ही बताया कि जहां प्रकाश की तीव्रता अधिक होती है वहां संपोषी व्यतिकरण होता है प्यारे बच्चों, अर्थात संपोषी व्यतिकरण में प्रकाश की तीव्रता अधिक होगी और यह तभी संभव है प्यारे बच्चों जब कॉस फाई का मान अधिकतम हो। जब क्यों, क्योंकि जो प्रकाश की तीव्रता है वो वो जो है फाई पर निर्भर कर रहा है और साथ साथ में प्रकाश की तीव्रताओं, अलग अलग तीव्रताओं पर निर्भर कर रहा है। तो ये ये अधिकतर डिपेंड कर रहा है प्यारे बच्चों फाई पर। तो क्या हो रहा है कि जो हमारा प्रकाश की तीव्रता है वो फाई पे निर्भर करता है। किस पे निर्भर करता है? फाई पे निर्भर करता है। तो कॉस फाई का मान जो भी रहेगा उसी पर प्रकाश की तीव्रता निर्भर करेगा। तो संपोषी व्यतिकरण में प्रकाश की तीव्रता अधिक होती है और यह तभी संभव है जब कॉस फाई का, प्यारे बच्चों कॉस फाई का मान अधिकतम तभी होगा जब फाई का मान एक आए। क्या आए प्यारे बच्चों? कॉस फाई का मान एक प्राप्त हो। तो प्यारे बच्चों कॉस फाई का जो मान होता है वो एक कब प्राप्त होता है? जब आपका क्या हो, जीरो हो, टू पाई हो, फोर पाई हो, सिक्स पाई हो, एट पाई हो, तो इन सब चीजों पे कॉस फाई का मान क्या होता है? अधिक होता है। तो फाई वहां क्या हो जाएगा, आइए हम निकाल लेते हैं। अधिकतम हो, कॉस फाई का मान अधिकतम हो, अर्थात हम यहां लिख सकते हैं, अर्थात लिख सकते हैं कि कॉस फाई का मान हर कंडीशन में एक से प्लस होना चाहिए या अधिकतम एक होना चाहिए प्यारे बच्चों। तो अधिकतम एक होने के लिए कॉस फाई का मान क्या होगा, अर्थात कॉस फाई का मान एक होना चाहिए। तब जो कलांतर होगा, तब कलांतर, तब प्यारे बच्चों कलांतर अर्थात फाई, ये जो फाई है प्यारे बच्चों, यही जो जो कॉस फाई यानी कलांतर, कलांतर जो आएगा उसी के हिसाब पे कॉस फाई का मान निकलेगा। तो भाई फाई का मान अगर मैंने कहा जीरो रखते हैं तो यार कॉस जीरो अंश का मान एक होता है। अगर मैंने कहा चलो पैंतालीस रख देंगे तो एक से कम हो जाएगा, तो अधिकतम होगा नहीं। तो जीरो के बाद क्या रखते हैं, टू पाई, मतलब टू पाई का मतलब होता है प्यारे बच्चों तीन सौ साठ, यानी हम कह सकते हैं कि जब हम कॉस तीन सौ साठ होगा तो भी तब आपका समकोषी व्यतिकरण होगा। इसी प्रकार अगर हम बात करें फोर पाई हो जाएगा, इसी प्रकार डॉट डॉट करके हम कह सकते हैं। तो इसकी जो हम सामान्य अवस्था लिखते हैं प्यारे बच्चों, ऐसे टू पाई फोर पाई न करके इसकी सामान्य अवस्था करते हैं, तो सामान्य अवस्था के लिए कलांतर क्या होता है, तो वो देखिएगा जनरल फार्मूला जिसे कहते हैं सामान्य अवस्था के लिए। तो सामान्य अवस्था में क्या हो जाएगा, जो फाई होगा, जो कलांतर होगा वो किसके बराबर हो जाएगा प्यारे बच्चों, टू एम पाई, किसके बराबर हो जाएगा, एम पाई, जहां एम बराबर क्या रखेंगे, जीरो एक दो तीन ऐसे। तो जहां यम बराबर क्या लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, यम बराबर जीरो एक दो डॉट डॉट। अब देखिए कैसे, अब जैसे यम का मान यहाँ जीरो रखोगे तो पूरा जीरो हो जाएगा, जीरो मिला। यम का मान जब एक रखोगे तो दो पाई आ जाएगा, मिला। यम का मान दो रखोगे तो दो दूनी चार पाई आ जाएगा। यम का मान तीन रखोगे तीन दूनी छह पाई आ जाएंगे प्यारे बच्चों। तो सामान्य अवस्था में जो कलांतर का फार्मूला होता है संपोषी व्यतिकरण के लिए वो टू एम पाई होता है। अगर हमने कलांतर निकाला है प्यारे बच्चों तो यहीं पर पथांतर भी निकल जाएगा। क्या निकल जाएगा? पथांतर। पथांतर होता है x, तो x बराबर होता है लैम्डा बटे टू पाई गुणे कलांतर। गुणे क्या होता है प्यारे बच्चों? कलांतर। तो चलिए अब क्या हो जाएगा, लैम्डा बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों टू पाई, और कलांतर का मान है टू एम पाई, पाई से पाई कैंसिल, दो से दो कैंसिल, ठीक। तो क्या आ जाएगा, पथांतर आ जाएगा x बराबर यम लैम्डा, x बराबर क्या आ जाएगा यम लैम्डा, ठीक। तो प्यारे बच्चों जहां यम का मान क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, जीरो एक दो तीन चार पांच छह कुछ भी रख सकते हैं। तो जहां यम का जो मान आएगा वो जीरो एक दो डॉट डॉट करके ऐसे कुछ, ठीक। तो ये आ गए प्यारे बच्चों संपोषी व्यतिकरण के लिए आपका कलांतर भी फार्मूला आ गया। संपोषी व्यतिकरण के लिए कलांतर का फार्मूला क्या आया था प्यारे बच्चों, phi equal to two M pi, और संपोषी व्यतिकरण के लिए पथांतर का व्यंजक आ गया x equal to M lambda. अब हम बातें करेंगे प्यारे बच्चों, ध्यान देना ये दोनों फार्मूले आपके यंग के प्रयोग में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं इसमें बता रहा हूं प्यारे बच्चों। आपकी टॉपिक पहले ही समाप्त हो गई, परंतु ये सारी चीजें यंग के प्रयोग में काम आएगा कि प्रकाश की तीव्रता, परिणामी तीव्रता जब अधिक होती है तो उसके लिए कलांतर जो होता है वो टू एम पाई के बराबर होता है और पथांतर जो होता है वो एम लैम्डा के बराबर होता है। इस बात को ध्यान देना। आगे आगे मोस्ट इंपॉर्टेंट उच्च केंद्रीय उच्चेष्ट ये सब जो दीप्त अदीप्त फ्रिंजों की चौड़ाई ज्ञात करो, वहां पर इन सभी फार्मूलों का जरूरत पड़ेगा। अब हम बात करेंगे प्यारे बच्चों सेकेंड टॉपिक की, विनाशी व्यतिकरण के लिए। किसकी बात करेंगे प्यारे बच्चों? विनाशी व्यतिकरण के, विनाशी व्यतिकरण के लिए। तो विनाशी व्यतिकरण मैंने अभी शुरू ही की क्लास में बताया था कि वहां पर प्रकाश की तीव्रता क्या होती है, न्यूनतम होती है। तो क्या होगा प्यारे बच्चों, विनाशी व्यतिकरण के लिए क्या होता है कि विनाशी व्यतिकरण में हम जानते हैं प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम होती है। तो प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम कब होगी प्यारे बच्चों? जब कॉस फाई का मान क्या हो, न्यूनतम हो। अर्थात हम कह सकते हैं कि जो कॉस फाई होता है वो सबसे कम मान जो होता है वो माइनस एक के बराबर होता है। किसके बराबर होता है प्यारे बच्चों? माइनस एक के बराबर होता है। तो सबसे कॉस में सबसे न्यूनतम मान माइनस एक होता है, सबसे अधिकतम मान एक होता है। तो अधिकतम के लिए हम लोग संपोषी नाम दिए और न्यूनतम के लिए विनाशी का नाम दे रहे हैं। तो अब बताओ प्यारे बच्चों माइनस एक कब आएगा? जैसे आप लोगों ने यहाँ कलांतर निकाला तो कॉस फाई का मान माइनस एक होगा तो तब कलांतर क्या होगा?
तब कलांतर फाई क्या होगा। चलिए तो हम ढूंढेंगे कि किस किस मान पर कॉस फाई का मान क्या होता है, माइनस एक होता है। तो फाई इक्वल टू क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, जैसे मैंने आपसे कहा पाई, कॉस पाई का मान माइनस एक होता है, कॉस एक सौ अस्सी अंश का मान माइनस एक हो जाएगा। फिर पाई के बाद थ्री पाई, थ्री पाई के बाद फाइव पाई, ऐसे बढ़ता चला जाएगा। जाएगा फाई इक्वल टू आ जाएगा पाई, तीन पाई, फिर आ जाएगा पांच पाई, फिर उसके बाद प्यारे बच्चों डॉट डॉट करके ऐसे ना, तो कलांतर आ गया। अब प्यारे बच्चों हम इसकी जनरल फार्मूला लिखना चाहते हैं तो वो कैसे लिखा जाए, तो सामान्य अवस्था में, सामान्य अवस्था में जो फार्मूला आएगा वो फाई इक्वल टू क्या आ जाएगा, two m minus one into कितना हो जाएगा पाई। अब आप ध्यान से देखना, यहां पर आप टू एम प्लस वन भी लिख सकते हैं जनरल अवस्था में, या तो टू एम माइनस वन रख सकते हैं। अब जैसे आपने यहां से कहा प्यारे बच्चों, अब देखिए ये आपका सामान्य अवस्था का कलांतर का फार्मूला आया है, किसके लिए, विनाशी व्यतिकरण के लिए, जहां m का जो मान होगा वो एक दो तीन ऐसे करके होगा। अब ध्यान से समझना प्यारे बच्चों, अब देखो जैसे आप m का मान यहाँ एक रखोगे तो दो एक के दो, दो में से एक घटाओगे पाई मिलेगा ऊपर वाला। जब दो रखोगे तो दो दूनी चार, चार में से एक घटाओगे तीन मिलेगा, तीन रखोगे तो तीन दूनी छह, छह में से एक घटाओगे पांच मिलेगा। तो सामान्य अवस्था में कलांतर का फार्मूला ये होता है प्यारे बच्चों। अब हम क्या करेंगे, पथांतर ज्ञात करेंगे। क्या ज्ञात करेंगे भैया, पथांतर। तो पथांतर हो सकता है प्यारे बच्चों कि आपको वहां पर न दिखाई पड़े, तो पथांतर का व्यंजक हम लोग उसके लिए यहां पर निकाल लेते हैं, यहां पर पथांतर ना। तो पथांतर के लिए क्या मिल जाएगा आपका, ध्यान से देखिए, पथांतर का फार्मूला होता है डेल्टा एक्स या एक्स इक्वल टू क्या होता है, लैम्डा बटे टू पाई गुणे कलांतर, ठीक। तो लैम्डा बटे टू पाई, ध्यान से देखना, कलांतर का फार्मूला आपने निकाला है, क्या निकाला है, two m minus one lambda, two m minus one into क्या आ गया, लैम्डा आ गए, ठीक प्यारे बच्चों। तो आप इसको इस प्रकार लिख सकते हैं। अब आप देखिए इनमें से क्या किया जा सकता है, ध्यान से देखिए प्यारे बच्चों, यहाँ टू एम लैम्डा नहीं है बल्कि क्या है, पाई है। क्या है प्यारे बच्चों, पाई है, ठीक। अब ये पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा तो क्या आ जाएगा, टू एम माइनस वन, फिर क्या है लैम्डा बटे दो, लैम्डा बटे दो। तो ये आ गया प्यारे बच्चों संपोषी नहीं बल्कि विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर का फार्मूला। प्यारे बच्चों ध्यान से देखना कि ये विनाशी व्यतिकरण के लिए पथांतर का व्यंजक है और विनाशी व्यतिकरण के लिए कलांतर का व्यंजक ये है। और ध्यान देख, ध्यान से समझना कि ये चारों चीजें एक दो तीन और चार आगे की फार्मूले के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, तो ध्यान से पढ़ना। उम्मीद है प्यारे बच्चों कि आज की क्लास में कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई डाउट नहीं रह गया होगा प्यारे बच्चों।
आशा करते हैं कि आपको अच्छे तरीके से समझ में भी आया होगा, जिसके जिसके बदौलत या जिससे जिसके सहारे आप एग्जाम में आए हुए जो यहाँ से प्रश्न है आप उन्हें आराम से सॉल्व कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में यंग के प्रयोग के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखिए और एंजॉय कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा प्यारे बच्चों, क्योंकि।